नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
चंपई सोरेन भाजपा के कहा, Jharkhand में कमल खिलेगा। पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने शुक्रवार को रांची के धुरवा स्थित शाखा मैदान में भाजपा का दामन थाम लिया है। भाजपा से जुड़ने के बाद अपने पहले संबोधन में चंपई सोरेन ने Jharkhand में भाजपा को शासन में लाने का संकल्प लिया। साथ ही खून पसीना से सींची गई पार्टी को अपमानित होने की वजह से छोड़ने पर दुख भी जताया। बड़ी संख्या में समर्थकों की मौजूदगी में संताली भाषा में संबोधन शुरू करने के बाद चंपई सोरेन ने भाषण का अंत जय Jharkhand और जय श्री राम के नारे के साथ किया। चंपई ने कहा है कि पार्टी में अपमानित होने के बाद उन्होंने संन्यास पर विचार किया, पर जनता के समर्थन के कारण सक्रिय राजनीति में रहने का फैसला लिया। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि उनकी जासूसी होगी। देश में दो बड़ी पार्टियां भाजपा और कांग्रेस हैं। कांग्रेस ने हमेशा आदिवासियों पर गोली चलवाई है। Jharkhand के हालात के अनुसार आदिवासी मूलवासी की सेवा के लिए भाजपा को चुना। चंपई ने कहा है कि संताल में सिद्धू कान्हू की धरती को सिर्फ भाजपा ही बचा सकती है। संताल में बांग्लादेशी घुसपैठियों ने सब बदल दिया है। Jharkhand में पड़ोसी राज्यों से टेट पास भी बन सकेंगे शिक्षक। Jharkhand शिक्षा परियोजना की ओर से पूर्वी सिंहभूम के कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय और नेताजी सुभाष चंद्र बोस आवासीय विद्यालयों के लिए शिक्षकों की नियुक्ति की जा रही है। यह नियुक्ति प्रक्रिया दिसंबर 2023 से ही शुरू हो गई थी, लेकिन उस समय नियुक्ति के लिए निकाले गए विज्ञापन में जो अर्हता रखी गई थी उसमें संशोधन के कारण अब पुनः नियुक्ति प्रक्रिया को संशोधित गाइडलाइन के साथ शुरू किया गया। पहले जहां इन स्कूलों में नियुक्ति किए जाने वाले शिक्षक के लिए जेटेट अनिवार्य किया गया था और सीटेट तथा अन्य प्रदेशों के टेट उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के आवेदन इसमें स्वीकार नहीं किए जा रहे थे, वहीं अब संशोधित गाइडलाइन के अनुरूप जेटेट के अलावा सीटेट और Jharkhand के पड़ोसी प्रदेशों के टेट उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को भी नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल होने के लिए योग्य माना गया है। भूइहर जाति को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की मांग। पेयजल एवं स्वच्छता, पर्यटन, कला संस्कृति, खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने मुख्यमंत्री Hemant Soren से मिलकर भूइहर भूइहर जाति को Jharkhand की अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने की मांग की है। उन्होंने मुख्यमंत्री को बताया है कि Jharkhand के सभी जिलों में भूइहर समाज की जाति निवास करती है। ये काफ़ी समय से अनुसूचित जनजाति की सूची में सम्मिलित कराने की मांग कर रहे हैं। मुख्यमंत्री ने उन्हें आश्वस्त किया है कि ये व्यक्तिगत रुचि लेकर भूइहर जाति को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने की दिशा में सकारात्मक पहल करेंगे। बता दें, नई दिल्ली में नए Jharkhand भवन का उद्घाटन मुख्यमंत्री Hemant Soren तीन सितंबर को करेंगे। सोरेन ने इसके लिए दोपहर तीन बजे का समय दिया है। इस भवन में राज्यपाल एवं मुख्यमंत्री के लिए दो आलीशान सुइट बने हुए हैं। हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और मुख्य सचिव के लिए भी कमरा बना है।
भाजपा को हर इंसान में दिख रहा भूत सुप्रियो। झामुमो महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने दावा किया है कि चुनाव लड़ने से पहले ही भाजपा हार मान चुकी है। उन्हें हर इंसान में भूत दिख रहा है। चुनाव के बाद सारी बातें स्पष्ट हो जाएगी। चंपाई सोरेन को लेकर उठे एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा है कि खाली स्थान को भर दिया गया है। उन्होंने पार्टी में चंपाई के योगदान की सराहना करते हुए भविष्य के लिए उन्हें शुभकामनाएँ दी है। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि चुनाव के बाद एक बार फिर हेमंत सोरेन के नेतृत्व में सरकार बनेगी। संवाददाता सम्मेलन में सुप्रियो ने कहा है कि भाजपा की राजनीति का संपूर्ण ताना बाना जासूसी पर टिका है। समाज को बांटकर राजनीति को प्रदूषित कर हमारे मुख्य प्रतिद्वंदी बनी भाजपा की बातों का कोई भरोसा आम लोगों के पास नहीं है। रामदास सोरेन बने मंत्री, राज्यपाल ने दिलाई शपथ। घाटशिला से निर्वाचित विधायक रामदास सोरेन हेमंत मंत्रिमंडल के नए सदस्य बने हैं। उन्होंने शुक्रवार को राजभवन में मंत्री पद की शपथ ली है। राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार ने उन्हें पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। इस अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, मंत्री सत्यानंद भोक्ता, हफीजुल हसन, इरफान अंसारी, विधायक कल्पना सोरेन, मुख्य सचिव एल खियागते, कैबिनेट सचिव वंदना दादेल, राज्यपाल के प्रधान सचिव नितिन मदन कुलकर्णी एवं अन्य गणमान्य लोग उपस्थित थे। शपथ ग्रहण समारोह में रामदास सोरेन के समर्थक एवं परिवार के सदस्य भी मौजूद थे। बता दें, मंत्री पद की शपथ लेने से पहले घाटशिला के विधायक रामदास सोरेन ने शुक्रवार को सबसे पहले राजधानी रांची में दिसोम गुरु शिबू सोरेन के आवास पर जाकर उनसे मुलाकात की और उनका आशीर्वाद लिया। मंत्री पद की शपथ लेने से पहले विधायक व उनकी पत्नी के पूरे परिवार के सदस्यों के संग गुरुजी के आवास पहुँचे। गोड्डा जिले में एक कॉल पर घर पहुँचेंगे पशु चिकित्सक। गोड्डा जिले में बीमार पशुधन को चिकित्सा मुहैया कराने के लिए अब चलंत पशु चिकित्सालय में डॉक्टर व कर्मी घर आकर सेवा देंगे। जिले के 11 लाख पशुधन के लिए राज्य सरकार ने चलंत पशु चिकित्सालय सेवा शुरू की है। इससे पशुपालकों को काफ़ी सहूलियत होगी। बता दें, एक कॉल पर ही यह सुविधा मुहैया हो सकेगी। जिले के नौ प्रखंडों में प्रत्येक के लिए एक एक चलंत पशु चिकित्सालय वैन उपलब्ध कराने की योजना है। शुरुआती चरण में अभी जिलों को ऐसी दो मेडिकल वैन उपलब्ध हुए हैं। बता दें, जिला पशुपालन पदाधिकारी डॉक्टर मनोज कुमार सिंह ने बताया है कि पशुपालकों के लिए टोल फ्री नंबर डायल एक नौ छः दो जारी किया गया है। बीमार पशुधन को चिकित्सा सुविधा लेने के लिए एक नौ छः दो नंबर डायल कर पशुपालकों को अपने मोबाइल से कॉल करना होगा। इसकी सेवा तीस अगस्त हो गया है। झारखंड में पुलिस ने छेड़ा पोस्टर वार। विकास और शांति के लिए सिर दर्द बन चुके नक्सलियों के खिलाफ पलामू पुलिस ने पोस्टर वार शुरू कर दिया है। लेस्लीगंज एसडीपीओ मनोज कुमार झा के नेतृत्व में तरहसी थाने की पुलिस ने थाना क्षेत्र के नक्सल प्रभावित बगला, छेचानी, पसहर बाजार, रहमानी चौक, दुदू, नावा, उदयपुर टू पंचायत सचिवालय सहित अन्य गाँवों में पोस्टर चिपकाया है।
इनमें पंद्रह लाख के इनामी नितेश यादव समेत तेरह उग्रवादियों के नाम शामिल हैं। प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के चार, जेजेएमपी के तीन और टीएसपीसी के छह उग्रवादी फोटो पोस्टर में दिखाया गया है। पुलिस द्वारा लगाए जा रहे पोस्टर में पुलिस के वरीय पदाधिकारियों के नंबर जारी किए गए हैं, जिसमें लोगों से अपील की जा रही है कि वह माओवादी, टीपीसी, जेजेएमपी नक्सलियों की सूचना पुलिस के साथ साझा करें, जिससे पुलिस नक्सलियों को धर दबोचने में कामयाब हो सके। झामुमो कांग्रेस की सरकार बनी तो Jharkhand बर्बाद तबाह हो जाएगा। शुक्रवार को बोकारो के सरस्वती मंदिर में आयोजित विचार गोष्ठी में केंद्रीय कृषि एवं कल्याण सह ग्रामीण विकास मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने Jharkhand सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा है कि Jharkhand में खुलेआम बांग्लादेशी व विदेशी नागरिकों का घुसपैठ हो रहा है। बांग्लादेशी Jharkhand की आदिवासी बेटियों से शादी कर रहे हैं। यहाँ जमाई टोला बन रहा है। पश्चिम बंगाल में ममता दीदी विदेशी नागरिकों को संरक्षण दे रही है। इसी प्रकार Jharkhand सरकार इन्हें संरक्षण दे रही है। वहीं राज्य में झामुमो कांग्रेस सरकार बनी तो Jharkhand तबाह बर्बाद हो जाएगा। Jharkhand सरकार तुष्टिकरण व वोट बैंक की रणनीति कर रही है। साथ ही कहा है कि Jharkhand को चील गिद्ध की तरह नोचा जा रहा है। Jharkhand कमजोर हुआ तो भारत कमजोर होगा। अस्पतालों में मरीज जमीन पर इलाज कराने को मजबूर। बारिश के मौसम में सर्दी, जुकाम और बुखार के साथ गंदगी, मच्छरों के प्रकोप तथा प्रदूषण जल के सेवन से diarrhoea, malaria, dengue, viral fever समेत अन्य कई तरह की बीमारियां तेजी से फैलने लगी है। वहीं बारिश में त्वचा व आंखों से संबंधित कई तरह के रोगों की चपेट में भी आ रहे हैं। बता दें, जमशेदपुर के प्रमुख अस्पताल एमजीएम व सदर अस्पताल में भी इन दिनों पहुंचने वाले मरीजों में अधिकतर में बरसाती बीमारियों के लक्षण पाए जा रहे हैं। इस समय अस्पताल में सबसे ज़्यादा वायरल फीवर के मरीज पहुंच रहे हैं। इसके कारण अस्पतालों में बेड की कमी हो गई है, जिससे मरीजों को परेशानी बढ़ गई है। अस्पतालों में मरीजों को स्ट्रेचर, कुर्सी व जमीन पर लेटाकर इलाज किया जा रहा है। गिरिडीह में डीसी ने शुरू किया आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम। गिरिडीह के सभी प्रखंडों में शुक्रवार को आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम शुरू हुआ है। गिरिडीह प्रखंड के जसपुर व फुलची पंचायत में शिविर लगा। डीसी नमन प्रियेश लकड़ा ने कार्यक्रम के लिए गिरिडीह जिले के विभिन्न पंचायतों में शिविर लगाया जा रहा है। इस दौरान वरीय अधिकारियों के साथ प्रतिनियुक्त नोडल अधिकारियों की उपस्थिति रहते हैं। उन्होंने कहा है कि शिविर में मैया सम्मान योजना, अबुआ आवास, अबुआ स्वास्थ्य सुरक्षा कल्याण विभाग, शिक्षा विभाग, आपूर्ति, पंचायती राज, सामाजिक सुरक्षा, पेंशन, मनरेगा, पेयजल एवं स्वच्छता विभाग, कृषि सहकारिता, पशुपालन व मत्स्य, राजस्व, ऊर्जा, स्वास्थ्य स्वीकृति पत्र, जेएसएलपीएस की योजनाओं के लिए विभिन्न अपना अपना स्टॉल लगाकर लोगों को योजनाओं की जानकारी देकर लाभान्वित कर रहे हैं।
उत्पाद सिपाही दौड़ में दो की मौत, 22 लोग बेहोश। पलामू जिले के मेदिनीनगर चियांकी हवाई अड्डा परिसर में उत्पाद सिपाही के सिपाही पद पर बहाली के लिए अभ्यर्थियों की शारीरिक जांच एवं दौड़ की प्रक्रिया चल रही है। अभ्यर्थियों की शारीरिक जांच के बाद दौड़ कराया जा रहा है। इस दौरान कई अभ्यर्थी बेहोश होकर गिर रहे हैं, जिसके बाद मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज अस्पताल में इलाज के लिए उन्हें भर्ती कराया जा रहा है। उत्पाद सिपाही की दौड़ में शामिल अभ्यर्थियों के बेहोश होने का मामला 27 अगस्त से शुरू हुआ है, जो प्रतिदिन जारी है। अभी तक बयासी अभ्यर्थियों को बेहोशी के हालात में एमएमसीएच में भर्ती कराया गया। शुक्रवार को दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट तक बाईस अभ्यर्थी दौड़ के क्रम में बेहोश होकर गिर पड़े। एम्बुलेंस के द्वारा उन्हें एमएमसीएच लाया गया। वहीं चार अभ्यर्थियों के हालात गंभीर होने पर रिम्स रेफर कर दिया गया है। गोविंदपुर हॉल्ट पर यात्रियों ने किया हंगामा। जमशेदपुर में पैसेंजर ट्रेन को रोककर मालगाड़ी को पार कराने से नाराज मजदूरों और यात्रियों ने मिलकर गोविंदपुर रेलवे हॉल्ट के पास रेलवे ट्रैक को जाम कर दिया। सुबह करीब आठ बजकर पाँच मिनट पर ट्रैक को जाम कर दिया। इस दौरान लोगों ने नारेबाजी की और आरोप लगाया है कि रेलवे सिर्फ माल ढुलाई कर रही है। पैसेंजर ट्रेन रोकने के कारण वे लोग ड्यूटी नहीं जा पा रहे। देर होने के कारण पैसा काट दिया जा रहा है। यात्रियों ने यहाँ Purulia Jhargram Delhi MEMU passenger train को रोक दिया है। लोगों का आरोप था कि अक्सर वे लोग इस ट्रेन से आते जाते हैं, लेकिन उसको मालगाड़ी आते ही रोक दिया जाता है। माल ढुलाई के चक्कर में आम लोगों की अनदेखी रेलवे कर रही है। Jharkhand में 2 सितंबर को नहीं बंद रहेंगे पेट्रोल पंप। Jharkhand के सभी पेट्रोल पंप 2 सितंबर को 24 घंटे के लिए बंद नहीं रहेंगे। मुख्यमंत्री Hemant Soren से मुलाकात के बाद यह निर्णय लिया गया। Jharkhand पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने पेट्रोल और डीजल में वैट कम करने, वैट रिटर्न भरने की अनिवार्यता खत्म करने और सरकारी बकाये के भुगतान की मांग को लेकर 2 सितंबर को एक दिवसीय बंद का ऐलान किया था। अब इसे स्थगित कर दिया गया है। यह जानकारी हरमू रोड स्थित दिगंबर जैन भवन में हुई प्रेस वार्ता में संगठन के अध्यक्ष अशोक सिंह ने दी है। राज्य में पेशा कानून लागू करे Jharkhand सरकार। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग ने कहा है कि Jharkhand में आदिवासियों की जमीन गैर आदिवासियों को ट्रांसफर हो रहा है, इस प्रकार का अन्याय नहीं होना चाहिए। आयोग ने सरकार से कहा है कि आदिवासी हित में राज्य में पेशा कानून लागू करे। आयोग के अध्यक्ष अंतर सिंह आर्या की अध्यक्षता में शुक्रवार को प्रोजेक्ट भवन में एक समीक्षा बैठक हुई। बैठक के बाद आयोग के अध्यक्ष ने बताया है कि आज गांव के गांव खाली हो गए हैं, बाहर से आकर लोग बसते जा रहे हैं। पाकुड़ के संताली कहाँ गए पता नहीं। ऐसी हालात में एट्रोसिटी एक्ट लगाना चाहिए। उन्होंने कहा है कि देश के 10 राज्यों में पेशा कानून लागू है, लेकिन Jharkhand में नहीं। यहाँ पेशा कानून के तहत नियम भी नहीं बनाए गए हैं। समीक्षा बैठक में आयोग की सदस्य डॉक्टर आशा लकड़ा मौजूद थी। धन्यवाद।